नमस्कार दोस्तों, जीएसटी में अब तक हम क्या कर रहे थे, इनपुट जब ले रहे थे तो इनपुट लेने के लिए हम देख रहे थे कि क्या टू बी में, क्या टू बी में जीएसटीआर वन जो सामने वाले ने फाइल करी और आपकी जो टू बी है उस टू बी में वो इनपुट आ रहा है क्या? आपने आपके किसी सप्लायर से माल खरीदा या कोई सेवाएं ली आपने, उसके अगेंस्ट आपके पास इनवॉइस भी आया होगा, क्या वो इनवॉइस टू बी में आ रहा है? अगर वो इनवॉइस टू बी में आ रहा होता है तो हम इनपुट ले लेते हैं, अदरवाइज वो इनपुट हम नहीं लेते जब तक कि टू बी में वो अमाउंट नहीं आ रहा होता है। ये अभी तक हम करते हुए आए हैं जीएसटी में पिछले कुछ महीनों से दोस्तों। अब लेकिन क्या यही एक कंडीशन है जो हमें इनपुट दिला सकती है, या कोई और भी कंडीशन है वो भी पूरी होना अपने आप में जरूरी है इनपुट के लिए? तो दोस्तों सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 में एक कंडीशन और लिखी हुई है कि आपके सप्लायर ने, जिससे आपने माल खरीदा या जिससे आपने सर्विस ली, उस सप्लायर ने आपसे जो टैक्स लिया है, जो उसने सेल का बिल आपको काटा है, क्या उसने टैक्स का भुगतान कर दिया है? तो टैक्स का भुगतान करना भी मैंडेटरी होता है सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 के अकॉर्डिंगली। तो अगर आपने कोई माल खरीदा है, उसके पेटे जो टैक्स का अमाउंट है, जीएसटी का अमाउंट है, जिसकी आप इनपुट ले रहे हो, तो आपके सप्लायर ने आपके ऊपर सेल का, जी हाँ, सेल का बिल रेज किया होगा, तो क्या सप्लायर ने टैक्स का पेमेंट कर दिया है? तो अगर सप्लायर टैक्स का पेमेंट नहीं करता है तो ये भी सोलह सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 की पूरी पूरी कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही है, तो आपको इनपुट रिवर्स भी करना पड़ सकता है। तो अभी तक क्या हो रहा था दोस्तों, हम प्रोविजनल बेसिस पे इनपुट ले रहे थे कि टू बी में आ गया, हमारे पास बिल है, हमें गुड्स रिसीव हो गया है, सारी कंडीशन हम फुलफिल कर रहे हैं, लेकिन ये अभी तक नहीं हो पा रहा था कि क्या सप्लायर ने टैक्स का पेमेंट किया है या नहीं किया है, ये कोई भी चेक नहीं कर रहा था। फाइनेंस एक्ट 2022 आया, फाइनेंस एक्ट 2022 के अंदर एक सेक्शन डाला गया, उसमें आप देखोगे सीरियल नंबर पे 106 नंबर का सेक्शन डाला गया फाइनेंस एक्ट 2022 में। उसने जीएसटी के section 41 को अमेंड कर दिया। जीएसटी का section 41 पहले बात करता था कि इनपुट लेने की, अगर आपने 16(2 वगैरह की एक्ट में जो भी कंडीशन दी हुई है वो फुलफिल कर दिया है तो आप उसका input self assessment assessment basis पे ले सकते हो और आप उस इनपुट का पेमेंट जो आप आउटपुट लायबिलिटी आपकी बन रही है उसके अगेंस्ट आप यूज कर सकते हो। ये लिखा हुआ था सेक्शन 14 में सबसे पहले, आप देख सकते हो साइट पे आपको मिल जाएगा, ये नीचे लिखा हुआ है सेक्शन 14 के बारे में आप पढ़ सकते हो। इसके बारे में डिटेल में हम ज्यादा बात नहीं करेंगे, डिटेल में ज्यादा बात इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि इस सेक्शन में बदलाव आ चुका है दोस्तों। फाइनेंस एक्ट 2022 ने इसमें बदलाव किया, उस समय नोटिफाई किया था कि हम ये लेके आएंगे, लेकिन तारीख, लेकिन एक पर्टिकुलर डेट नोटिफाई नहीं करी थी कि इसको कब से लेके आएंगे, तो वो भी ये नोटिफाई कर दिया इन्होंने, जो कि 1 अक्टूबर 2022 से इन्होंने कर दिया है। तो नेक्स्ट जो भी आप थ्री बी भरोगे, जी हाँ, नेक्स्ट जो भी आप थ्री बी, इवन सितंबर मंथ की थ्री बी भरोगे आप, तो भी आपको मैं बोलूंगा कि आपको ये देखना चाहिए क्या है ये नई चीज। काफी लोगों को पता भी होगी, जिन लोगों को नहीं पता है उनके लिए आज का ये स्पेशल video है दोस्तों।
वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन पे क्लिक करना तो बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों। तो क्या बदलाव लेके आई है गवर्नमेंट? अगर हम ये गलती कर देते हैं तो हमें इनपुट भी रिवर्स करना पड़ेगा, साथ में हमें ब्याज का भी भुगतान करना पड़ेगा। और दोस्तों इंटरेस्टिंग बात इसमें एक और है जो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा, आप खुद वो बात सुन के तालियां बजाने वाले हो और आपको वो बात पसंद भी आने वाली है कि वाह गवर्नमेंट वाह, आपके मुंह से ये बात जरूर निकलेगी, वाह गवर्नमेंट वाह। अगर निकले तो कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में जरूर आप कमेंट करना वाह गवर्नमेंट वाह। तो क्या ये प्रावधान लेके आई है गवर्नमेंट? नया प्रावधान ये लेके आई है दोस्तों कि section 41 पहले से था availment of input tax credit, लेकिन उन्होंने एक चीज यहां पे डाल दी। सबसेक्शन 1 अपन पहले पढ़ लेते हैं। Every registered person shall subject to such condition और रेस्ट्रिक्शन, ये कंडीशन और रेस्ट्रिक्शन जो है वो सेक्शन 16(2 में दी हुई है। As may be prescribed be entitled to avail the credit of input tax as self assessed in his return and such amount shall be credited to the electronic credit ledger. तो सेल्फ असेसमेंट पे आप इनपुट की कैलकुलेशन करो और उसका क्रेडिट ले लो आप आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में, बशर्ते कुछ एक कंडीशन और रेस्ट्रिक्शन दी हुई है, वो कंडीशन और रेस्ट्रिक्शन आपने फुलफिल कर दी हो। अब सबसेक्शन 2 आप नया इंसर्ट करने जा रहे हो, जी हाँ सबसेक्शन 2 आप नया इंसर्ट करने जा रहे हो। क्या बोलता है वो सबसेक्शन? अब सबसेक्शन 2 जो पहले था इसको इन्होंने बदल दिया है और क्या कर दिया है दोस्तों, ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट सबसेक्शन है। The credit of input tax credit by a registered person under subsection 1 in respect of such supply और गुड्स और सर्विसेज और बोथ। तो अभी जो अपन ऊपर बात करी इसके बारे में बात कर रहा है कि इसकी क्रेडिट आप ले सकते हो। The tax payable whereon has not been paid by the supplier shall be reversed along with the applicable interest rate by the said person in such manner as may be prescribed. तो दोस्तों बहुत ही साधारण शब्दों में गवर्नमेंट ने ये बात लिखी थी फाइनेंस एक्ट 2022 में और उसको एप्लीकेबल कर दिया फर्स्ट अक्टूबर से। इसका सिंपल सा जो मतलब है, ये जो लास्ट की जो दो लाइनें इन्होंने लिखी है, इन दो लाइनों का मतलब है कि भैया आपने जिससे माल खरीदा, आपने टू बी में देखा कि आ रहा है, आपने इनपुट भी ले लिया है, लेकिन, लेकिन अगर उस सप्लायर ने उस पर्टिकुलर सप्लाई पे टैक्स का भुगतान नहीं किया है, अब इसमें ये नहीं, ये नहीं लिखा कि कितने दिन तक नहीं किया है, नहीं किया है तो आपने जो इनपुट ली है वो आपको रिवर्स करनी पड़ेगी, और इनपुट ही नहीं रिवर्स करनी पड़ेगी, आपको उसके ऊपर इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। कितना देना पड़ेगा ये भी मैं बताऊंगा दोस्तों, किस पीरियड का देना पड़ेगा ये भी मैं बताऊंगा। तो उन्होंने क्या लिखा, अगर सप्लायर ने टैक्स का पेमेंट नहीं किया है तो, कहने का मतलब अगर सप्लायर ने थ्री बी, थ्री बी में टैक्स का पेमेंट नहीं किया है तो, अब थ्री बी में टैक्स का पेमेंट से करने का मतलब होता है थ्री बी आप टाइम से भर रहे हो और उसमें आपने वो सब, आपके सप्लायर ने वो सप्लाई दिखाई और वो सप्लाई इंक्लूड करते हुए उस पर टैक्स का भुगतान किया। तो कुल मिला के अगर सप्लायर ने अपनी थ्री बी, जी हाँ अपनी थ्री बी फाइलिंग करने में डिले कर दिया है, चाहे एक ही दिन का डिले कर दिया हो, चाहे सिंगल डे का भी डिले कर दिया हो, दो दिन का डिले कर दिया हो, पांच दिन का डिले कर दिया हो, दस दिन का डिले कर दिया हो, तो भी आपके ऊपर इंटरेस्ट की लायबिलिटी आ जाएगी। इंटरेस्ट की लायबिलिटी किस पे आएगी? सप्लायर पे तो आएगी ही आएगी, क्योंकि सप्लायर ने थ्री बी जो खुद की लेट भरी, इसका मतलब टैक्स का भुगतान लेट किया, तो सप्लायर पे तो आएगी आएगी, लेकिन आपने आपने उस सप्लायर से जो माल खरीदा था जिसकी इनपुट आप ले चुके हो, लेकिन आपके सप्लायर ने अपनी थ्री बी लेट भरी है, थ्री बी लेट भरी है तो उसने टैक्स का पेमेंट लेट किया है, भले ही उसने टैक्स मैनुअली जमा करा दिया हो, कैश लेजर में भी पड़ा हो, उस वो नहीं माना जाएगा, थ्री बी मानी जाएगी। तो अगर आपके सप्लायर ने थ्री बी लेट भरी है दोस्तों, तो जितने दिन से लेट भरी है उतने दिन का, जी हाँ उतने पीरियड का, अगर सप्लायर ने बीस दिन से थ्री बी लेट भरी है तो बीस दिन का इंटरेस्ट आपको उस पर्टिकुलर इनपुट पे देना पड़ेगा। लेट सपोज आपने पांच लाख का कोई माल खरीदा था, उस पर अट्ठारह परसेंट जीएसटी एप्लीकेबल थी, तो अठारह परसेंट जीएसटी एप्लीकेबल से नब्बे हजार का आपका टैक्स बन गया, नब्बे हजार का आपने इनपुट ले लिया, लेकिन आपके सप्लायर ने बीस दिन तक अपनी रिटर्न नहीं भरी, तो उस नब्बे हजार रुपए का इनपुट आपको रिवर्स करना पड़ेगा और उस रिवर्सल पे आपको टैक्स का भुगतान भी करना पड़ेगा। और जब तक जब तक आपका सप्लायर जब तक आपका सप्लायर अपनी रिटर्न नहीं भर देता है, आप वो इनपुट जो आपने रिवर्स किया है वो क्रेडिट वापस इनपुट नहीं ले सकते हो। तो नब्बे हजार का जो इनपुट लिया था वो पूरा का पूरा आपको रिवर्स करना पड़ेगा और उतने पीरियड का जब तक आपका सप्लायर नहीं भर देता है, लेट सपोज आपके सप्लायर ने अभी तक अक्टूबर भर सितंबर मंथ की आपने रिटर्न फाइल कर दी, आपको पता चला कि आपके सप्लायर ने थ्री बी नहीं भरी है, तो इमीडिएटली इमीडिएटली उसको रिवर्स करो। आप ये मत देखो कि वो दो महीने बाद भर देगा तो मैं रिवर्स नहीं कर रहा हूं, नहीं, आप इमीडिएटली रिवर्स करो और उस पीरियड तक का ब्याज भी दो, जिस दिन आपने लिया था और जिस दिन आप रिवर्स कर रहे हो उस पीरियड का ब्याज भी आप अभी दे दो दोस्तों। क्योंकि अगर आप देखोगे कि यार अगले महीने भर देगा या दस दिन बाद भर देगा, दो महीने बाद भर देगा, तब अगर आप रिवर्स नहीं करोगे तो आपको उस पीरियड का इंटरेस्ट देना पड़ जाएगा आगे तक का भी। तो जैसे ही आपको पता चला कि सप्लायर ने नहीं पेमेंट किया है तो आपको इंटरेस्ट का भुगतान कर देना है। अब इंटरेस्टिंग बात, इंटरेस्ट कितना लगेगा? इंटरेस्ट लगेगा पर मंथ डेढ़ परसेंट। आप उसको डेज डेज के अकॉर्डिंग भी रिवाइज कर सकते हो, डेज के अकॉर्डिंग भी आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो, तो डेढ़ परसेंट से आपके लगेगा दोस्तों। अब मैंने आपको बात कही थी कि जो सुन के आप बोलोगे वह गवर्नमेंट वह, इसमें क्या होगा दोस्तों, गवर्नमेंट को डबल फायदा क्या हो रहा है, जैसे ही जो सप्लायर जिसने माल बेचा था उसने अपनी थ्री बी नहीं भरी और जब उसने लेट भरी लेट भरी तो जितने पीरियड से उसने लेट भरी गवर्नमेंट उससे भी इंटरेस्ट लेगी। जी हाँ, अब आपने तो इनपुट ले लिया था जबकि आपके सप्लायर ने टैक्स का पेमेंट नहीं किया था, तो आपको बोला गवर्नमेंट ने कि इनपुट को रिवर्स करो और आप ब्याज भी दो, तो गवर्नमेंट ने उस सप्लाई पे सप्लायर से भी ब्याज ले लिया और आपसे भी ब्याज ले लिया, तो गवर्नमेंट को मिल गया डबल इंटरेस्ट। जी हाँ, डबल इंटरेस्ट। तो आपको क्या ध्यान रखना है दोस्तों, आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो सप्लायर है टाइमली अपनी रिटर्न भरता हो। अब आप सोचोगे कि यार ये हमें कैसे पता चलेगा कि टाइमली भरता हो, और भी सारी और भी काफी सारी कंडीशन है कि जब आप इनपुट नहीं ले सकते हो, कब नहीं ले सकते हो, अगर आपके सप्लायर ने थ्री बी में इनपुट ज्यादा ले रखा है और टू बी में कम ले रखा है तो भी आपके इनपुट पे, जी हाँ, आपने उस सप्लायर से माल खरीदा है जिसने खुद के थ्री बी में ज्यादा टैक्स लिया है जबकि टू बी में कम है, तो भी आपने जो उसके अगेंस्ट परचेज पे इनपुट लिया है उसके ऊपर भी कहीं ना कहीं रिवर्सल और ब्याज का भुगतान आ सकता है। ले अब मेरा सप्लायर कंप्लाइंट है या नहीं है, टाइमली वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये मुझे कैसे पता चलेगा? तो दोस्तों ये डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जो मैंने आपको डबल गवर्नमेंट के बेनिफिट की बात करी कि गवर्नमेंट का डबल बेनिफिट होने वाला है, अगर आपको ये बात इंटरेस्टिंग लगी हो तो मैंने आपसे रिक्वेस्ट करी थी कमेंट बॉक्स में आप जरूर कमेंट करना, तो प्लीज कमेंट करिए अगर आपने वीडियो एंड तक देखा है। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, कैसे आपको पता करना है कि आपका सप्लायर टाइमली रिटर्न्स भर रहा है या नहीं भर रहा है, इसके लिए मिलते हैं नए वीडियो में जल्दी ही दोस्तों। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।